हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तो जरहट के हिंदी में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तो मैं आज आपको एक लौंग का ऐसा चमतकारी उपाय बताऊंगा यदि आपने इसे कल की रात कर लिया तो आपकी सभी परिशानिया खत्म हो जाएंगी और साथ ही आपकी सभी च्छाएं पूरी हो जाएंगी दोस्तो यदि आप मंगलवार को कुछ खास उपाय करते हैं तो उसका आपको और आपके परिवार को बहुत ही ज़्यादा लाब मिलता है दोस्तो यह उपाय आपने इससे पहले जरूर किया होगा लेकिन हर उपाय अलग-अलग दिन का अलग-अलग महत्त होता है यह उस दिन की ग्रह नक्षत्रों के अनुसार होता है दोस्तो जो भी आप सोचते हो वही आपको मिलता है जो भी इस उपाय आप करते हैं उसका उसको सगरात्मक प्रभाव मिलता है इसी वज़े से हमारे चैनल पर कम ही समय में 4 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर जुड़ चुके हैं जो लोग इन उपायों को विश्वास इवं सच्ची स्रद्धा से करते हैं वह जरूर सफल होते हैं इसी कारण जो लोग हमारे उपाय पर विश्वास करते हैं वह हमारे साथ जुड़ चुके हैं इसलिए हमारी फैमिली में 4 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर जुड़ चुके हैं और हमारे उपायों से लाब उठा रहे हैं यदि आप भी हमारे चैनल पर पहली बार आ रही हैं तो आप भी हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कीजिए और हमारा बताया हुआ हर एक उपाय करके आप जरूर देखिए क्योंकि हर एक उपाय का अपना अलग-अलग महत्व होता है और आपको यह लाब जरूर पहुचाते हैं दोस्तो आईए अब हम कल के उपाय यानि मंगलवार के उपाय की बात कर लेते हैं आपको सबसे पहले एक लॉंग लेनी होगी दोस्तो लॉंग पूरी साबुत होनी चाहिए उसके उपर का फूल भी साबुत होना चाहिए दोस्तो इस लॉंग को लेकर आप अपने पूझा घर के सामने बैठ जाएं दोस्तो यदि आपके सामने हनुमान जी की तस्वीर हो तो ये और भी ज़्यादा सुब माना जाएगा दोस्तो उस हनुमान जी की मूर्तियत तस्वीर के सामने आपको इस लौंग को लेकर बैठना होगा मंगलवार का दिन हनुमान जी को समिर्पित होता है और दोस्तो हनुमान जी की यदि आप इस दिन अराधना करते हो तो आपको आपके उपर के संकट से मुक्ती मिलती है आपको इस लौंग को आपको हनुमान जी के पास रख देना है और अपने दोनों हातों को जोड़कर अपनी आखे बंद करके आपको जैशियराम जैशियराम इस मंत्र का 21 बार जाप करना होगा दोस्तो मंत्र का जाप पूरा होने के बाद आपको उस लौंग को अपने दाइने हाथ से उठाना होगा और आपके जितने भी परेशानिया हैं, आपके उपर जितने भी संकट हैं, वह संकट आपको उस लॉंग से बोल देनी है दोस्तो ध्यान रहे, आपको परेशानी बोलनी होगी, परेशानी बोलने के बाद आपको तुरंत वहां से लॉंग को लेकर उठना होगा और आपको दाइने हाथ यानि राइट हैंड में रखना होगा और अपने घर के छट पर आपको जाना होगा दोस्तो यदि आपके घर को छट नहीं है तो आप किसी खुले आश्मान के नीचे यानि मैदान में भी ये उपाए कर सकते हो आप अपने घर के बाहर मेंदान वहां पर आपको उत्तर दिसा की और मुह करके खड़ा होना है और इस लौंग को अपने सिर के उपर से तीन बार उल्टा गुमाना है उल्टा यानी आपको एंटिक लॉग वाइज इस लौंग को तीन बार गुमाना है दोस्तो इस लौंग को गुमाने के पश्चात आपको उत्तर दिसा की और मुख करके जितने दूर हो सके फेक देना है और दोस्तो आपको फेकने के पश्चात तुरंट आपको अपने घर आना होगा और ध्यान रहे आपको किसी से आते वक्त बात नहीं करनी होगी इस लॉंग को फेकते समें ध्यान रहे आप इस लॉंग को ना देखे और वह कहां गिर रही है ये आपको नहीं देखना है यदि आप अपनी आखे बंद करते हैं उसके बाद ये लॉंग फेकते हैं तो ये जादा सुब माना जाएगा उसके बाद आपको सीधा अपने छस से नीचे आ जाना है आपको यह उपाए मंगलवार रात साड़े दस बजे के बाद करना होगा दोस्तों आप देखेंगे कि उसके बाद ही आपकी सभी परेशानिया धीरे धीरे खत्म होने लगेंगी आपके उपर जितने संकट है वह सभी दूर होने लगेंगे दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी यह जानकारी आपके लिए लाबकारी सिद्ध हो आप हमारा चैनल सबस्क्राइब जरूर कीजिए धन्यवाद